हेलो एवरीवन, सो हम पढ़ रहे हैं अध्याय वैद्युत धारा और उसी के संदर्भ में आज हमारा है पार्ट ट्वेल्व। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट ट्वेल्व को। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं मीटर सेतु के बारे में और उसी से जुड़े एक उदाहरण 3.9 को। ठीक है, चलिए इससे पहले वाले लेक्चर में हम क्या जान चुके हैं। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने व्हीटस्टोन सेतु के बारे में जाना था और हमने वहाँ पे देखा था कि व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर ही आधारित एक युक्ति होती है जिसे हम कहते हैं मीटर सेतु या फिर मीटर ब्रिज। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि मीटर सेतु आखिर दिखता कैसा है, यानी कि इसकी संरचना कैसी होती है। तो आप डायग्राम में कुछ देख सकते हैं, कुछ इस तरह की संरचना होती है मीटर सेतु की। क्या होता है मीटर सेतु में? मीटर सेतु में एक मीटर, एक मीटर लंबा एक तार होता है, जो कि आप देख सकते हैं ए से सी तक एक मीटर लंबा तार होता है। उस तार में क्या लगा होता है? एक समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्र वाले दो तार, सॉरी, जो मीटर सेतु होता है वो एक मीटर तार से मिलकर बना होता है, जो कि कैसा तार होता है? एक समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्र वाला तार होता है। ठीक है, जिसे लंबवत धातु की दो मोटी पट्टिकाओं के मध्य कसा, कसा जाता है। ये धातु के दो पट्टियाँ आप दिख रही है एल आकार की, इसके मध्य से कसा जाता है। उसके मध्य में एक रिक्त स्थान होता है जहां पर एक और धातु की पट्टी लगी होती है और इन धातु की पट्टियों के मध्य कुछ रिक्त स्थान होता है, जो कि आप देख सकते हैं कुछ खाली स्थान यहाँ इनके मध्य पे होता है और इन्हीं के मध्य पर हमें दो प्रतिरोध लगाने होते हैं। एक प्रतिरोध हमारा आर है, एक प्रतिरोध हमारा एस है। यहाँ पर जो आर प्रतिरोध आपको दिख रहा है वह एक ज्ञात प्रतिरोध है, जबकि जो एस प्रतिरोध है वह एक अज्ञात प्रतिरोध है। यस, मीटर सेतु भी एक ऐसी युक्ति होती है जिसका उपयोग हम अज्ञात प्रतिरोध को ज्ञात करने के लिए करते हैं। ठीक है, और क्या होता है इसमें, चलिए देखते हैं। ये वही बात है जो मैंने अभी आपको बताई है। इसमें एक कुंजी होती है जो कि आप देख सकते हैं, कुंजी के वन होती है और इसी से एसी के मध्य में एक यहाँ पे क्या होती है, बैटरी जुड़ी होती है। और यहाँ पे एक गैल्वेनोमीटर जी आपको देख सकता है, दिख सकता है, गैल्वेनोमीटर जी होता है यहाँ पे। और इस गैल्वेनोमीटर जी जो होती है उसका जो दूसरा सिरा होता है एक जोकी से जुड़ा होता है। जो जोकी होती है वो धात्विक झड़ होती है जिसका एक सिरा जो होता है शुर धास होता है। तो जोकी होता है उसको हम कहीं भी इस तार पर जो है सरका सकते हैं और जोकी की सहायता से ही हम इस तार पर जो है एक संतुलन की स्थिति को प्राप्त करते हैं। ठीक है, संतुलन की स्थिति प्राप्त करने पर क्या होगा? संतुलन की जो स्थिति हम प्राप्त करते हैं मीटर सेतु के कॉन्सेप्ट में, तो यह एक व्हीटस्टोन सेतु की भांति कार्य करेगा। कैसे, चलिए देखते हैं। तो ये हमने देखा स्ट्रक्चर, कैसे कैसे स्ट्रक्चर होता है इसका। ठीक है, यहाँ पर हमने बात करी थी कि आर क्या है, एक अज्ञात प्रतिरोध है जिसका मान हमें ज्ञात करना है। ओके, तो मैंने इसे ज्ञात प्रतिरोध बोल दिया था, सॉरी। आर एक अज्ञात प्रतिरोध है जबकि एस यहाँ पर वो एक ज्ञात प्रतिरोध है, ठीक है। तो हम देखते हैं कि जोकी के तार को, जो हमने जोकी देखा था, यहाँ पे जो जोकी है जे, उसके तार को हम क्या करते हैं, किसी बिंदु डी, हम इस तार जो एसी तार है उस तार पर हम जोकी के लिए बिंदु डी, एक ऐसा बिंदु डी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं जहाँ पर ये संतुलन की स्थिति को प्रदर्शित करे, ठीक है। तो एक जो एल लंबाई वाला तार है वहाँ पर हम देखते हैं कि इसने यहाँ पे क्या है, एक संतुलन की स्थिति प्राप्त कर ली है बिंदु डी पर, जो कि ए से जो है एल दूरी पर स्थित है। टोटल कितना है एसी की लंबाई, हंड्रेड है, ओके। तो हमने एक बिंदु डी ऐसा प्राप्त कर लिया है जिसकी दूरी जो है ए से एल दूरी पर है, यानी कि ए डी की जो मध्य की दूरी है ये वाली, वो एल सेंटीमीटर है। तो आप बताइए डी सी की दूरी कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी हंड्रेड माइनस एल, ठीक है। यही हमने यहाँ पे लिखा है। तो हम यह कह सकते हैं कि तार के जो एडी भाग है, तार का जो एडी भाग है एडी, वो कितना, उसका प्रतिरोध कितना है, उसका प्रतिरोध हो जाएगा R centimetre multiply L, R L हो जाएगा। और जो यहाँ पे डीसी वाला पार्ट है उस डीसी भाग का प्रतिरोध कितना हो जाएगा, R multiply hundred minus L. तो आप यहाँ पे क्या देख सकते हैं, आप यहाँ पे यह देख सकते हैं कि हमने मीटर सेतु में चार भुजाएँ ज्ञात कर ली है। चार भुजाएँ यहाँ पे बन चुकी है। कौन कौन सी भुजाएँ, एक तो थी ए बी, ये ए बी, एक है बी सी, एक है यहाँ पे डी ए, ये वाली बहुत पीछे हो चुकी है डी ए, आप देख सकते हैं डी ए, और एक यहाँ पे सी डी। चार भुजाएँ यहाँ पे बन चुकी है और बीच में क्या लगा है, बीच में यहाँ पे लगा है एक गैल्वेनोमीटर। तो बताइए ऐसी संरचना आपने कहाँ पे देखी थी जहाँ पे चार प्रतिरोध हो और बीच में एक यहाँ पे गैल्वेनोमीटर हो और इनके बीच में यहाँ पे एक बैटरी हो। यस, ये हमने देखा था व्हीट स्टोन सेतु में, राइट। तो हम कह सकते हैं हमने मीटर सेतु को क्या बना दिया यहाँ पे, हमने बना दिया है व्हीट स्टोन सेतु, ठीक है। अब जब ये एक व्हीट स्टोन सेतु बन चुका है तो अब हम इसके लिए निकालने वाले हैं एक सूत्र, एक प्रतिबंध सूत्र, ठीक है। हम एक संतुलन की स्थिति यहाँ पे प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। और वह संतुलन की स्थिति क्या होती है, जब उस गैल्वेनोमीटर में से कोई भी वैद्युत धारा ना बह रही हो, वो होती है एक संतुलन की स्थिति, जो हम कैसे प्राप्त करेंगे, वो हम जोकी को, जो कि जो जे है उसको हम तार के अनुदिश कहीं पे हम सरकाते हैं और एक बिंदु को प्राप्त करने की कोशिश करते हैं जहाँ पर गैल्वेनोमीटर से कोई धारा प्रभावित नहीं होती। और जब हमारे पास वो संतुलन की स्थिति आ जाती है तो अब हम उसके लिए एक संतुलन प्रतिबंध को ज्ञात करते हैं, राइट, व्हीटस्टोन सेतु का प्रयोग करते हुए। देखिए हम जानते हैं क्या होता है व्हीटस्टोन सेतु में, आर बटे एस, देखो दो भुजाएँ होती है, आर वन बटे are to, तो हम कह सकते हैं आर बटे एस, ठीक है ना? हमने व्हीटस्टोन सेतु में देखा था ना आर वन बटे आर टू बराबर होता है आर थ्री बटे आर फोर के तो हमने बोला आर बटे एस यहाँ पे आर वन और आर टू की जगह पे क्या है? आर और एस है, ठीक है? तो आर बटे एस हो गया, और आर थ्री और आर फोर की जगह पे क्या है यहाँ पे? ए डी की भुजा बटे में सी डी की भुजा, ठीक है? और ए डी की भुजा हम देख चुके हैं, क्या होती है ए डी की भुजा? वो होती है आर एल और जो नीचे वाली भुजा है वो है R hundred minus L okay तो आप देख सकते हैं हमने आर से जो है आर को कैंसिल आउट कर दिया और हमारे पास आ चुका है आर बटे एस बराबर एल बटे हंड्रेड माइनस एल। तो यही हमारे पास एक संतुलन प्रतिबंध है मीटर सेतु के लिए, ठीक है। हमने देखा था कि जो मानक हमारे पास जो एस है उसका मान हमें पता है, अज्ञात प्रतिरोध कौन सा है यहाँ पे, अज्ञात प्रतिरोध है आर, इसका मान हमें ज्ञात करना है तो इसके मान को हम ज्ञात कर सकते हैं इस सूत्र के द्वारा। आर बराबर हो जाएगा एस एल बटे हंड्रेड माइनस एल। तो यही होता है मीटर सेतु के लिए एक संतुलन की स्थिति, ठीक है। यही हमने मीटर सेतु पढ़ा। हमने क्या क्या देखा मीटर सेतु में, मीटर सेतु की संरचना कैसे दिखती है, हमने मीटर सेतु को एक व्हीटस्टोन सेतु में बदलने की कोशिश करी, फिर उसके लिए हमने संतुलन की संतुलन की स्थिति ज्ञात करी और संतुलन की स्थिति ज्ञात करने के पश्चात हमने उसके लिए संतुलन प्रतिबंध का एक सूत्र निकाला, ठीक है, जिसकी सहायता से हम किसी भी अज्ञात प्रतिरोध को ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए अब हम सॉल्व करते हैं उदाहरण 3.9 को। उदाहरण 3.9 मीटर सेतु के बारे में ही है, जिससे कि आपको मीटर सेतु और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसमें क्या बोला गया है जो आप डायग्राम में देखते रहिए, जो मैं आपको स्टडी करूँ, ठीक है। तो मीटर सेतु में एक बिंदु ए है, आपको दिख रहा है ये बिंदु ए है यहाँ पे। इस बिंदु ए से thirty thirty three point seven centimetre की दूरी पर एक शून्य विक्षेप बिंदु प्राप्त होता है, यानी कि इस इससे एक बिंदु डी है। क्या बोल रहे हैं, एक बिंदु जो डी है, डी बिंदु कौन सा है जहां पे हमें शून्य विक्षेप की स्थिति प्राप्त होती है गैल्वेनोमीटर पे। इसका मतलब ये हमें दे रहे हैं ए डी की दूरी, यानी कि ये है हमारे पास एल की दूरी, ये और कुछ नहीं, ये एल की दूरी ही हमारे पास thirty three point seven centimetre. Okay done. S प्रतिरोध के पार्श्व में 12 ओम का एक अन्य प्रतिरोध है। जो एस है यहाँ पे, जो एस प्रतिरोध है, राइट, जो हमें ज्ञात होता है बेसिकली, उसके पार्श्व क्रम में यहाँ पे एक और प्रतिरोध जुड़ा हुआ है कि, और प्रतिरोध का मान कितना है, उस प्रतिरोध का मान है 12 ओम। ओके, जब हम ऐसा करते हैं ना, जब हमने पार्श्व क्रम में एक और प्रतिरोध को जोड़ दिया है, उस समय शून्य विक्षेप की जो स्थिति है वो 51.9 सेंटीमीटर की दूरी पर प्राप्त होती है। यानी कि जो पहले एल इतना आ रहा था वो एल इतना आ रहा है, यानी कि दो सिचुएशन है, एक सिचुएशन तो तब है जब सिर्फ़ एस यहाँ पे लगा हुआ है प्रतिरोध। दूसरी सिचुएशन तब है जब एस के पार्श्व क्रम में एक और प्रतिरोध लगा दिया जाता है, तब शून्य विक्षेप की स्थिति दूसरी हो जाती है, ठीक है? दो केस यहाँ पे हमारे पास है। और हम पे कैलकुलेट क्या करना है? हमें कैलकुलेट करना है यहाँ पे आर और एस आर का मान भी ज्ञात करना है और एस का मान भी ज्ञात करना है। यहाँ पे यानी कि यहाँ पर आर की वैल्यू हमें गिवन नहीं है। चलिए सॉल्व सॉल्व करते हैं इसको मीटर सेतु के प्रतिबंध वाले सूत्र की सहायता से। ठीक है? सबसे पहले हम केस वन लेंगे कि जब यहाँ पे पार्श्व क्रम में एस में कोई भी प्रतिरोध गिवन नहीं है। देखिए कैसे सॉल्व करने वाले हम इसको? हम देखेंगे प्रथम शून्य विक्षेप की स्थिति क्या होगी? आर बटे एस बराबर क्या होगा? ए डी बटे सी डी ए डी की दूरी कितनी है? थर्टी थ्री पॉइंट सेवन और डीसी की दूरी कितनी हो जाएगी? हंड्रेड माइनस एल यानी कि hundred minus thirty three point seven इसको माइनस करके कितना आ जाएगा? इसको माइनस करके आ जाएगा sixty six point three. This is our first equation हमने इसको माना है थ्री पॉइंट एट सेवन समीकरण। ओके तो सेकंड केस क्या था? जब हमारे पास इस एस में एक पार्श्व क्रम में यहाँ पर एक दूसरा प्रतिरोध जोड़ दिया गया है। चलिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम? तो हमने क्या करना है कि एस में एक बारह ओम का प्रतिरोध जुड़ गया है तो चलिए इसको वो सूत्र लगाइए। कौन सा? प्रतिरोध का पार्श्वक्रम का सूत्र। आप कैसे लगाएँगे इसको? आप बोलेंगे कि वन अपॉन एस बराबर हो जाएगा कि क्या हो जाएगा वन अपॉन एस बराबर? वन अपॉन बारह, ठीक है? वन अपॉन बारह प्लस वन अपॉन एस, ठीक है? वन अपॉन एस। आप इसको लिख सकते हैं एस का इक्विवेलेंट इक्विवेलेंट मतलब तुल्य प्रतिरोध, ठीक है? इसको सॉल्व करेंगे तो यही आपके पास आ जाएगा एस इक्विवेलेंट ओके तो ये हमारे पास टोटल एस निकल गए। अब आप क्या करेंगे, जो ऊपर वाली इक्वेशन थी ना, उसमें आप एस की जगह जो है, आप ये वाली वैल्यू पुट करेंगे, ठीक है? क्योंकि एस यहाँ पे अकेला नहीं है, उसके साथ एक और प्रतिरोध जुड़ गया है, ठीक है? उसका तुल्य प्रतिरोध आपको यहाँ पे लिखना होगा। इस समय शून्य विक्षेप की स्थिति कहाँ पे प्राप्त होती है हमें? हमें वो प्राप्त होती है 51.9 पर। तो उसके लिए हम 100 माइनस एल करके ये हमने वैल्यू निकाली, ठीक है? अगर हमारे पास एल पता है तो हम दूसरे दूरी निकाल सकते हैं ना 100 माइनस एल करके तो वही हमने यहाँ पे करा है। तो इस बार हमारे पास आर बट एस जो है एक तो ये केस आ गया, ठीक है? और यहाँ पे आर एस की जगह जो है हमने यहाँ पे ये रख दिया है, जो ऊपर से हमारे पास आ गई, ठीक है? तो ये हमारे पास दो समीकरण आ चुके हैं, एक ये वाले समीकरण आ चुके हैं आपके पास और एक ये वाले समीकरण आपके पास आ चुकी है। तो आप क्या करेंगे आप अब इन दोनों को आप इक्वलेट कीजिए। इक्वलेट मतलब दोनों को बराबर में रख दीजिए। तो हमने देखा कि एक तो हमारे पास ये वाला, ठीक है, एक हमारे पास ये वाला, ठीक है इज इक्वल टू पॉइंट लगा के हमने ये लिख दिया यहाँ पे, इस तरह से। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास यहाँ से एस की वैल्यू निकल के आ जाएगी। क्यों? क्योंकि आपके पास सारे तो वैल्यू है ना, सारे तो नंबर्स में वैल्यू दे रखी है, बस यहाँ पे एस ही है जो कि अज्ञात है। तो अब यहाँ से एस की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि अज्ञात प्रतिरोध है। तो एस की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी थर्टीन पॉइंट फाइव ओम, ठीक है?
आपके पास एस की वैल्यू निकल चुकी है, लेकिन आपको यहाँ पे आर की वैल्यू भी निकालनी है तो आप कैसे निकालेंगे बताइए? ऑफ़ कोर्स जो आपके पास फ़र्स्ट वाली समीकरण थी ना, ये वाली, इस पर आप एस की वैल्यू रख दीजिए और यहाँ से आपको आर की वैल्यू फिर मिल जाएगी। और क्या मिलेगी आर की वैल्यू? आपको मिलेगी 6.86 ओम। ठीक है, जब आप उसको उस वैल्यू में पुट अप करेंगे, किसमें? इस एस की वैल्यू को आपको पुट करना है इस वाले समीकरण में, इस वाले समीकरण में आपको पुट करना है। ठीक है, तो आपको इसकी वैल्यू मिल जाएगी। ठीक है, आई होप आपको इस क्वेश्चन समझ में आया होगा। इसी की तरह आपको और भी क्वेश्चन को प्रैक्टिस करनी है, फिर आपको ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए अब हम देखते हैं रिव्यू, हमने क्या क्या समझा। हमने मीटर सेतु देखा जो कि व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत पर ही आधारित है और इसका उपयोग हम बड़े प्रतिरोधों के लिए करते हैं। सेतु की संतुलन अवस्था में हमने इसका सूत्र निकाला। इसके लिए आवश्यक शर्तें हैं कि आपको व्हीटस्टोन सेतु पता होना चाहिए, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। इसके लिए आप पिछले वाले लेक्चर्स को देख सकते हैं। तो आगे आने वाले लेक्चर में हम क्या देखेंगे? हम देखेंगे विभव मापी को और उससे जुड़े हुए उदाहरणों को। ठीक है, तब तक के लिए।